सब्सक्राइब कीजिए हेल्थ सल्यूशन को और बेल आइकन को दबाईए हेल्थ टिप्स और होम रेमेडी सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों स्वागति आपका हेल्थ सल्यूशन में फिर एक नए वीडियो के साथ क्या आपको डाइबेटेस की प्राब्लम है या फिर आपका जो कॉलेस्ट्राल लेवल है वो बहुत ही बढ़ चुका है या फिर आपके बाल जटते हैं या फिर आपका पीपी हाई होता है तो कोई बात ने अगर आपको इन सभी प्राब्लम में से कोई एक प्राब्लम है या फिर यह सभी की सभी प्राब्लम्स आपको हो है तो आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि इन सभी बिमारियों को हम कैसे कतम कर सकते हैं वो भी बहुत ही सिंपल तरीके सी अब हम बात करते हैं कि वो क्या चीज है दरसल वो है प्याज जी हां वही से भला कौन सा फाइदा है सबसे पहले तो यह जान लीजिए कि प्याज का सेवन आपको किस तरह और कितनी मात्रा में और किस तरीके से करना है सुबह खाली पेट आपको प्याज का सेवन करना है और अपनी सभी बिमारियों को खतम करना है आज कर हर कोई व्यक्ति ऐसा ही कर पर है कि जब सुबह उठने के साथ ही हमारे शारी को एनरजी की ज़रूरत होती है कुछ अच्छा ऐल्थी खाने की ज़रूरत होती है ताकि हमारे शारीus में nutrients की कमी ना हो और हमें कभी weakness ना हो अब आप ध्यान रखें कि रोज सुबह काली पेट कच्छे प्यास का ही सेवन करें एक प्यास लीजिए उसे उठने के बाद काट कर आप पानी में भिगो दें पान से दस मिनट तक इसे ऐसा ही चोड़ दे ऐसा नहीं करना कि प्यास को ची लिया और उसे खा लिया क्योंकि अगर आप इस तरीके से प्यास का इस्तेमाल करेंगे तो आपके शाविर में एसिड बढ़ जाएगा कुछ लोग कहते हैं कि उनके पेट में प्यास का सेवन करने से ऐसे रिटी हो जाती है इसकी वज़े यही है क्योंकि प्यास जो है उसमें एलेन नामक एसिड होता है और जब हम प्यास को काटने के तुरंद पत का लेते हैं तो वो एलेन नामक एसिड एलेन नामक ही रहता है लेकिन जब हम इसे काट कर पानी में भिगो कर उसे 5-10 मिनट तक चोड़ देते हैं तो जो वो एले नामक ऐसे होता है वो एलेकेन में बदल जाता है जिससे हमें बहुत सा फाइदा मिलता है अब बात करते हैं प्याच का सेवन करने से हमें क्या-क्या फाइदे हैं सबसे कुल भी नहीं है अमारे पेट के नीचे पैनक्रियास होता है जो की इंसुलिन पैदा करने का मुख्य सरौत है कुछ स्थितियां ऐसी आती है कि हमारा जो पैनक्रियास वो काम करना बिल्कुल बन कर देता है और इंसुलिन को प्रेडूस ही नहीं कर पाता इसी वजह से हमें हो जाती है इसलिए अगर आप पैंक्रियास को स्ट्रॉंग करना चाहती है उसे मजबूत करना चाहती है तो अपने खाने में कच्छी चीज़े शामिल करनी चाहिए और अगर आपको डाइबेटिस की प्राब्लम है तो रोज सुबह खाली पे कच्छे प्याच का सेवन करें व किसी भी परकार का कैंसर है तो उस कैंसर को खतम करने के लिए भी प्याज का सेवन करना बहुत ही फाइदे मन्द है क्योंकि प्याज में ऐसे न्यूट्रियंट्स पाहे जाते हैं जो कैंसर को खतम करने में हमारी हेल्प करते हैं इसलिए अगर आप रोज सुबह खाली पेट कच्चे प्यास का सेवन करेंगे तो आपके शारीर में अगर कैंसर की प्राबलम हो चुकी है वैसे तो भगवान करें कि ये प्राबलम किसी को भी ना हो लेकिन फिर भी अगर आप अपने गलत खान पान के कारण इस भ्यंकर भीमारी का शिकार हो चुकी है तो आप रोज सुबह खाली पेक कच्चे प्यास का सेवन करें आपके शारी के जो कैंसर सेल्स हैं वो खतम होना शुरू हो जाएंगे इसके लावा अगर आप प्याज के फाइदे जानकर इसका इस्तेमाल जादा करेंगे तो उससे आपको नुकसान है जी हाँ अगर हमें किसी भी चीज से फाइदा हो रहा है तो उसके नुकसान भी होते हैं जैसे कि आप जानते होंगे कि जो पुराने रिशी मुनी थे वो प्याज का सेवन नहीं करते थे लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि वो प्याच का सेवन इसलिए नहीं करते थे क्योंकि इसकी स्मेल गंदी है लेकिन नहीं वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचते थे बलकि वो प्याच का सेवन इसलिए नहीं करते थे क्योंकि उन्हें दिन भर तपस्या करनी होती थी सालों साल उनकी दिन तपस्या में ही बिच जाते थे इसी वज़े से वो प्याच का सेवन नहीं करते थे क्योंकि ये तामसिक भोजन है जब हम प्याच का सेवन जादा करते हैं तो ये हमारे शारीर को तेजी दे देता है हमारे दिमाग को तेजी दे देता है जिसकी वज़े से हम उस काम पर कॉंसेंट्रेशन नहीं कर पाते जिस काम को हम करना चाहते हैं इसके लावा अप ये भी जान लीजे कि ऐसा ना हो कि अप गंदी स्मेल की वज़े से प्याज का सेवन ना करें कभी भी किसी चीज के आउगन मत देखिए उसके गुणों की और देखिए प्याज के गुणों की वज़े से इसकी स्मेल की और देखर इसे मत चोड़िए अगर आपको ये प्रॉब्लम है कि इसका सेवन करने से मुझे स्मेल आती है तो आप प्याज का सेवन करने के आदा गंटा बाद इलाइची को खा लीजिए अब देखेंगे आपके मुझे कोई स्मेल नहीं आएगी तो ये तो हुए प्याज खाने के फायदे अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट कर जरूर बताएं साथ ही अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के निशान पर क्लिक कर दें ताकि आप वीडियो के जरीए मेरे साथ कॉनेक्टेर रहें और आने वाली वीडियो की सबसे पहली नोटिफिकेशन आपको ही मिलें सो तब तक के लिए गुडबाई और टेक कियर थैंक यू